एक घंटे चालीस मिनट की प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, छिहत्तर पन्ने का ये manifesto है। ये असल में जुमला पत्र है। तेरह दिन पहले घोषणा पत्र कमेटी का गठन हुआ और तेरह दिन में manifesto बन के तैयार है। आसान रहा होगा, जुमला पत्र है, क्या करना है, चार जुमले इधर चिपकाओ, मित्र की एक लिस्ट आई होगी, अमित शाह और मोदी जी ने बैठकर उसको कॉपी पेस्ट किया होगा और नड्डा जी ने बढ़िया फोटो कॉपी निकाली होगी, इसलिए तेरह दिन में manifesto तैयार होकर आपके सामने। अब इस manifesto में कुछ बातें कही गई हैं, झूठ बोलो और इतनी जोर से बोलो और बार-बार बोलो कि लोगों को लगे आप सच बोल रहे हैं। मोदी जी को लगता है वो ये गलती करने लगे हैं दस साल बाद, वो देश की जनता को बेवकूफ समझने लगे हैं। अपने manifesto में बातें तो बहुत बड़ी-बड़ी करते हैं, फेंकने में तो मोदी जी नीरज चोपड़ा के भी आगे हैं। ये जो मोदी पत्र है, ये जो जुमला पत्र है, जहां जहां देखूं तुम्हें पाऊं वाला हिसाब है, मोदी जी की अलग-अलग फोटो है, अलग-अलग भाव भंगिमा है। क्यों इतनी खोट है नीति और नियत में? ना रहेगा बांस ना बजेगी बांसुरी। अभी इस manifesto को हम लोग पढ़ ही रहे हैं, छिहत्तर पेज का ये manifesto है भारतीय जनता पार्टी का। एक घंटा चालीस मिनट की प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई जिसमें पत्रकारों का एक भी सवाल नहीं लिया गया, क्योंकि अगर सवाल लिया जाता तो वो सवाल उठते जो यहां पर पवन जी ने और अमिताभ जी ने उठाए कि 2022 में किसान की आय दुगनी होनी थी, क्या हुआ? 2022 में पांच ट्रिलियन डॉलर की इकोनॉमी बननी थी, क्या हुआ? हंड्रेड स्मार्ट सिटीज बननी थी, क्या हुआ? पूछा जाता लाल आंखें मूंद क्यों रखी हैं, क्यों नहीं लाल आंखें खोलते? ऐसे बहुत सारे सवाल लगातार पूछे जाते। रुपया तिरासी के पार क्यों पहुंचाया, पेट्रोल को सेंचुरी क्यों लगवाया, बहुत सारे ऐसे सवाल पूछे जाते। तो ना रहेगा बांस ना बजेगी बांसुरी, सवाल ही लेना ठीक नहीं समझा गया। एक घंटे चालीस मिनट की प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, छिहत्तर पन्ने का ये manifesto है। ये असल में जुमला पत्र है, ये घोषणा पत्र नहीं है। और कुछ चीजें जो साफ तौर पे दिख रही है उस पर जरूर मैं चर्चा करना चाहूंगी। एक बड़े पते की बात है, कांग्रेस की manifesto कमेटी का गठन दिसंबर 2023 में हुआ था। भारत जोड़ो यात्रा जो कन्याकुमारी से कश्मीर और भारत जोड़ो न्याय यात्रा जो मणिपुर से मुंबई चली, और जितने लोगों के सुझाव हमने सुने, लोगों की आशंकाएं, लोगों की अपेक्षाएं, लोगों की उम्मीदें, उन सबको मिलाकर हमने अपना एक घोषणा पत्र बनाया। हमारी घोषणा पत्र की कमेटी जिसके सदस्य अमिताभ दुबे जी यहां पर बैठे हैं, वो हिंदुस्तान के अलग-अलग शहरों में गए, अलग-अलग वर्गों से, अलग-अलग कम्युनिटी से, अलग-अलग ग्रुप से मिले और फिर भविष्य का एक खाका तैयार हुआ जो हमारा न्याय पत्र है।
भाजपा का कैसे हुआ? 30 मार्च को, आज से महज 13 दिन पहले घोषणा पत्र कमेटी का गठन हुआ और 13 दिन में manifesto बनके तैयार है। आसान रहा होगा, जुमला पत्र है, क्या करना है, चार जुमले इधर चिपकाओ, मित्र की एक लिस्ट आई होगी, अमित शाह और मोदी जी ने बैठकर उसको कॉपी पेस्ट किया होगा और नड्डा जी ने बढ़िया फोटोकॉपी निकाली होगी, इसलिए तेरह दिन में manifesto तैयार होकर आपके सामने है। अब इस manifesto में कुछ बातें कही गई हैं, उसके बारे में जरूर चर्चा करना चाहूंगी। झूठ बोलो और इतनी जोर से बोलो और बार बार बोलो कि लोगों को लगे आप सच बोल रहे हैं। मोदी जी को लगता है वो ये गलती करने लगे हैं दस साल बाद, वो देश की जनता को बेवकूफ समझने लगे हैं। अपने manifesto में भाजपा ने कहा हमने 25 करोड़ लोगों को गरीबी की सीमा रेखा से निकाला और आईएमएफ को इस पर जोड़ दिया। आपका यह दावा पूरी तरह से खोखला है। आपके ये दावे के पीछे नीति आयोग की एक रिपोर्ट है जिसकी किसी थर्ड पार्टी ने, IMF, World Bank, Oxford University, किसी थर्ड पार्टी ने इसकी पुष्टि नहीं की है। और असलियत यह है कि उसी रिपोर्ट में नीति आयोग यह भी मानता है कि 20 परसेंट देश की आबादी छियालीस रुपए रोज पर अपनी गुजर बसर करने को मजबूर है। यह होना चाहिए था manifesto में। तो सबसे बड़ा जुमला इनका यह है कि इन्होंने गरीबी खत्म की है। असलियत यह है कि इस देश में हर घंटे दो किसान और दो युवा आत्महत्या कर रहे हैं। किसान कर्जे के बोझ के चलते, गरीबी के गुर्बत के चलते, युवा बेतहाश होके आत्महत्या कर रहे हैं। इसके बारे में कोई जिक्र नहीं है। इन्होंने अपने manifesto में बातें तो बहुत बड़ी बड़ी करते हैं, फेंकने में तो मोदी जी नीरज चोपड़ा के भी आगे हैं। ये जो मोदी पत्र है, ये जो जुमला पत्र है, जहां जहां देखूं तुम्हें पाऊं वाला हिसाब है, मोदी जी की अलग अलग फोटो है, अलग अलग भाव भंगिमा है। उसमें मैंने एक सर्च किया डॉक्यूमेंट में, जॉब्स डाला, आप भी डालिएगा पीडीएफ में, दो बार आता है उसका जिक्र, महज दो बार जॉब्स का जिक्र है उस देश में जहां पर बेरोजगारी सबसे विकराल समस्या है। कंपेयर करिए हमारे manifesto से, हम 30 लाख सरकारी नौकरियों की बात करते हैं, हम एक साल के लिए ग्रेजुएट और डिग्री होल्डर्स को स्टाइपेंड देने की बात करते हैं एक लाख रुपए का। bjp में दो बार जॉब्स का जिक्र है और थेथरे यह है कि लिखा जा रहा है खाली रिक्त पद भरे जाएंगे सरकारी। तो 10 साल से झुंझुना क्यों बजा रहे थे, क्यों रहने दिए ये खाली रिक्त पद? पता है आपको ये रिक्त पद कहां है, कब भरेंगे? ये जॉब्स पर ये यूथ के साथ मजाक और खिलवाड़ है।
बोला एमएसपी बहुत बढ़ाई, 700 किसानों की शहादत हो गई। किसानों को दिल्ली आने ना देने के लिए आपने सड़कें खुदवा दी, कीले गड़वा दी, आँसू गैस के गोले उन पर छुड़वा दिए, उनको आतंकी नक्सलवादी न जाने क्या क्या कह दिया। लेकिन एमएसपी के कानून की बात manifesto में नहीं है। ये किसान के बारे में इसलिए बात करना चाहती हूं क्योंकि हमने अपने manifesto में डंके की चोट पर कहा है, हमारा, हमारी सरकार बनेगी, हम एमएसपी की लीगल गारंटी देंगे, एमएसपी का पूरा कानून बनाएँगे, कर्जा माफी करेंगे और खेती को जीएसटी से मुक्त करेंगे। मोदी जी के manifesto में ऐसी कोई बात नहीं है। एमएसपी के कानून का जिसका उन्होंने वादा किया था उसका भी जिक्र नहीं है। ऐसा क्यों है? क्यों इतनी खोट है नीति और नियत में? महिलाओं की बात करते हैं, युवाओं की बात करी, किसानों की करी, महिलाओं की करते हैं। कहते हैं महिलाओं को लखपति दीदी बना रहे हैं। कहां है ये लखपति दीदियां? जिन महिलाओं को आटे दही पर जीएसटी देना पड़ रहा है, जिनको खाने का इन्फ्लेशन 8.5% जूझना पड़ रहा है, जिनकी कमर तोड़ रहे हैं आप महंगाई से, कहां है उनके लिए कोई राहत? कहां है महिलाओं के लिए बात? हम क्या कहते हैं? हम कहते हैं गरीब महिलाओं को हम 1 लाख रुपए सालाना देंगे और साथ-साथ नई सरकारी नौकरियों में 50% आरक्षण देश की आधी आबादी को देंगे। कहां है वो रिप्रेजेंटेशन? क्या आप, आप दोयम दर्जा क्यों मानते हैं एक औरत को? आप जिक्र कर रहे हैं 33% आरक्षण का जो 2034 से पहले लागू नहीं होगा पार्लियामेंट में, लेकिन देश की एक आम नारी के लिए, एक आम महिला के लिए, एक आम लड़की के लिए जिसकी आंखों में सपने हैं भविष्य के, उसके लिए आपके manifesto में कुछ नहीं है। बहुत सर्च किया मैंने, जॉब्स के बारे में सर्च किया, मुझे तो कुछ नहीं दिखा। इसका जवाब कौन देगा? मैं उसके बाद बात करना चाहती हूं। इन्होंने बात की कि आतंकवाद खत्म हो गया है, शांति बहाल हो गई है। ये मेरे आंकड़े नहीं है, ये भारत सरकार के आंकड़े हैं जो आपके सामने रख रही हूं। 2014 से 24 के बीच में जम्मू कश्मीर मात्र में 3950 लोगों की आतंकी मुठभेड़ों में हत्या हुई है, जिसमें सिक्योरिटी फोर्सेस भी हैं और सिविलियंस भी हैं। ये 3950 लोग आपको भारत के नागरिक नहीं दिखते हैं। ये आतंकी हमलों का कोई मतलब ही नहीं है। आज की तारीख में जम्मू कश्मीर में आतंकी हमले में, आतंकी मुठभेड़ में अगर सिक्योरिटी फोर्सेस, सिक्योरिटी और सैन्य बल के लोग शहीद हो जाते हैं तो मोदी जी उनके लिए ना एक शब्द श्रद्धांजलि का बोलते हैं, ना उनके परिवार को एक शब्द संवेदना का देते हैं। तो आपको क्या लगता है? आंख मूंद ली तो ये जगत बना ही नहीं। 3950 किलिंग्स और सैन्य बलों की शहादत जम्मू कश्मीर में पिछले दस सालों में आपके चेहरे पर एक बहुत काला धब्बा है, आंख मूंदने से काम नहीं चलेगा। हमारा manifesto कहता है हम 30 लाख सरकारी नौकरी बनाएंगे, आप उस पर चुप हैं। हमारा manifesto कहता है हम किसान को एमएसपी की कानूनी गारंटी देंगे, आपका manifesto चुप है। हमारा manifesto कहता है नारी शक्ति का अभिवादन होगा और उसको हम एक लाख रुपए गरीब महिला को सालाना देंगे, आपका manifesto चुप है। हम कहते हैं हम यंग गर्ल्स को, यंग लड़कियों को, युवतियों को 50 परसेंट आरक्षण देंगे सरकारी नौकरी में, आपका manifesto चुप है। हम महंगाई को रोकने की, उसको थामने की, उसको नियंत्रित करने की बात करते हैं, आपका manifesto चुप है। हम बात करते हैं मणिपुर में शांति बहाली की, और उस मणिपुर में जिसमें एक साल हो जाएगा वहां पर सिविल अनरेस्ट चलते हुए, और जहां पर दो दिन पहले दो लोगों की हत्या हुई है, उस मणिपुर में हम शांति बहाली की बात करते हैं, आपका manifesto चुप है। हम लद्दाख में सिक्स शेड्यूल ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन की बात करते हैं, आपका manifesto चुप है। हम भ्रष्टाचार हटाने की बात करते हैं, आपका manifesto बरगलाता है।